vipin sir mukhiya जो हैं, इन्हीं के कारण अभी एकदम से विवाद में है। आपको बता दें, इस माता का पैर नहीं है, हाथ नहीं है। इसी माता को लेकर विवाद छिड़ा कि नहीं भाई साहब, ये कैसे बोल दी कि नहीं मुखिया नहीं आता है हमारे यहाँ, कैसे बोल दी कि मदद नहीं करता है।
बोल दिया ना से हम बहुत अफसोस किया, हमरा सब नतीजा करता काहे ये बात बोला, इसलिए हम
हाँ। दादी, दादी एक बात बताइए, आप सच बोली थी कि मुखिया नहीं आते हैं, तो आपको आके अब धमका रहे हैं? कोई बोला है कि नहीं बोलना है कैमरा में, डर रहे हैं?
नहीं ना नहीं, हम डरेंगे क्या।
हाँ तो बोलिए ना। दोस्तों, इस वक्त मैं वैशाली जिले के सलहा पंचायत में हूं। ये वही सलहा पंचायत जो आजकल एकदम से ट्रेंडिंग बना हुआ है। vipin sir mukhiya जब से बने तब से ये एकदम से ट्रेंडिंग में रहा, क्योंकि math masti के नाम से चैनल चलता है और पूरे देश में हर एक बच्चे को पढ़ाते हैं और मशहूर हैं। और आपको हाल ही दिन में दो तीन दिन पहले एक विवाद छिड़ा है। यह विवाद इस स्कूल को लेकर है, यह विवाद इस गेट को लेकर है और यह विवाद वो बूढ़ी माता जो है, पास से आइए दिखाइए जरा, इनको लेकर है। ये सभी विवादों का जड़ जब है, मुखिया जी अंत तक आए, वीडियो बनाते हैं और सबके बारे में बताते हैं। इनके पंचायत के जितने लोग हैं, जितने लोग बोले हैं, उनके चरित्र पे सवाल उठाते हैं, उनके ऊपर वीडियो बनाते हैं और एक-एक डेफिनेशन दे देते हैं कि जिन्होंने बताया है इस चीज़ के बारे में, उनका वाकई में जीवन का अस्तित्व क्या है, वो करते क्या है, ये सभी चीज़ बता देते हैं। फिलहाल जिसको देख रहे हैं फ्रेम में, ये वही माता है जिसके कारण ये मुखिया जी का विवाद छिड़ गया। जी हाँ, vipin sir mukhiya जो हैं, इन्हीं के कारण अभी एकदम से विवाद में है। आपको बता दें, इस माता का पैर नहीं है, हाथ नहीं है। सवाल ये उठता है कि इनका हाथ नहीं है, पैर नहीं है, तो इनको पैसे आएंगे तो आएंगे कहाँ से, ये खाएंगी तो खाएंगी कैसे, आवास पास होगा तो इन्हें मालूम होगा कैसे। यही सब सवालों पर एक पत्रकार आता है, इनसे सवाल पूछता है और उसके बाद vipin sir बढ़िया से उसको जवाब देते हैं, एकदम से रेल देते हैं कि नहीं तुम आओ बिहार में, हम तुमको बताते हैं। ये वही दादी है। दादी, अ, कितना दिन से आप परेशान हो रही हैं इस सब मामला में?
पच्चीस तीस साल हो गया।
ना ना, कई दिन से आप लोग, आपके पास लोग आ रहे हैं, बार बार पूछ रहे हैं, कई दिन हो गया? दो तीन दिन, चार दिन, कई दिन?
एक दिन पूछे,
हाँ, एक दो दिन से आपसे रोज आते हैं, पूछते हैं ये सब चीज।
रात आए है तो नहीं पूछे।
रात आए तो नहीं पूछा। अच्छा, आपका हाथ होत पैर नहीं है, पैसा वैसा मिलता है सरकारी?
हाँ, वृद्धा पेंशन मिलता।
वृद्धा पेंशन मिलता है? हम तो सुने कि आपको दस महीना से पैसा नहीं मिल रहा है
माने हमरा ये आधार कार्ड के गड़बड़ है।
आधार कार्ड के गड़बड़ी से, तो उसको कौन सुधारेगा?
हाँ, वही भर।
आप ही ना सुधारिएगा।
हाँ, लड़का के भेजेगा, वो सुधरवा देगा बैंक में।
हाँ। अच्छा दादी, आप ये बोली थी कि मुखिया जी आते नहीं है मिलने वाले, सही बात है क्या?
वो हम बोल दिया से सर हम गलती किया, वो गलती के भोग हो गया, वो हम नहीं जानता रहा, वृद्धा आदमी, हमरा उतना दिमाग में नहीं रहा।
हाँ। हाँ।
हम बोल दिया जे मुखिया जी नहीं है, ये हमरा फोटो खींच के पृथ्वी में भेज दिया।
हाँ। हाँ।
हमरा बेटी दामाद सब है, हमरा सब गाली देता है, बेटा भी गाली दिया जे काहे काहे ये बात बोला, इसलिए हम
अच्छा, अच्छा दादी, दादी एक बात बताइए, आप सच बोली थी कि मुखिया नहीं आते हैं, तो आपको आके अब धमका रहे हैं।
ना हमरा धमकाया नहीं, अपन फोने पर बोलता है, जो बोलना होगा सो वैसी आप वीडियो बना वैसी बोलता है, हमरा नहीं धमकाया।
हाँ, फोन करके बोला है कि अब किसी को बोलना नहीं कि ना मुखिया मदद नहीं करता है।
वो अपना वो सब तरह वैसी बोलता है वीडियो में लगा के मोबाइल में, हमरा भी नहीं आया है।
हाँ, अच्छा, आपके पास कोई आया था मुखिया के आदमी? बाद में ये सब हुआ उसके बाद में कोई आया था आपके पास?
ना हाँ, हमरा भी नहीं नहीं।
नहीं आया था। अच्छा, क्या लगता है मुखिया जी आप लोगों के लिए अच्छा काम कर रहे हैं?
हाँ हाँ करेगा तैयो नहीं करेगा तो वो हमरा चिंता नहीं है। हमरा लड़का है जिंदाबाद, उसे हमरा मुख पाते अथी लगाएगा बेड़ा पार।
हाँ।
हम ऐसा के लेके झंझट नहीं चलता। हम बोल दिया ना से हम बहुत अफसोस किया, हमरा सब नतीजा करता है बेटा पुतोह दुनिया संसार जे काहे ऐसे बोला, इसलिए हम नहीं बोलते हैं।
हाँ। हाँ, मैंने सच बोल दी तो गलत काम कर दी।
हाँ हम अब कुछ नहीं बोलने सकेगा हम ना हम कुछ नहीं।
नहीं, अब देखिए ये वही माता है vipin sir जो मुखिया है इस पंचायत के, सलाहा पंचायत के। इसी माता को लेकर विवाद छिड़ा कि नहीं भाई साहब ये कैसे बोल दी कि नहीं मुखिया नहीं आता है हमारे यहाँ, कैसे बोल दी कि मदद नहीं करता है। और जब बोल दी तो एकदम से वायरल हो गया। उसके बाद इनको भी सब लोग डांट रहे हैं, सब लोग आकर इन्हीं को बोल रहे हैं कि तुम काहे बोल दिया। बताइए, ये बूढ़ी जिसके पास हाथ नहीं है, पैर नहीं है, सबका डांट सुन रही है और सबको यही बोल रहा है कि तुम काहे बोल दी। ऐसा ही बात है ना चाची?
हमरा एक बार पैसा पाँच सौ रुपया दे गया, झूठ नहीं बोलेगा।
हाँ
हाँ वो भी सब बात छिटता है
ना ना, वो सब तो बात ठीक है, पैसा मिला नहीं मिला, अभी तो सब कोई आप ही को डांट रहा है ना।
हमरा सब बोलता है।
हाँ, समझ लीजिए अभी सब कोई डांट रहा है इस बूढ़ी माता को। और ये स्कूल है, आ जाइए जरा पास से दिखाते हैं हम इस स्कूल को। ये स्कूल पे बात उठी इसलिए क्योंकि कोई आया यहाँ वीडियो बनाया तो दिख गया उसको कि ये गेट है। ये वही गेट है जिसके ऊपर सवाल उठा, और सवाल उठा तो यहाँ के कितने लोग सपोर्ट किए और बहुत लोग हैं बौखला गए कि भाई साहब ये जो गेट है अभी से नहीं, मुखिया बने हुए नौ महीना हुआ और ये जो गेट है दस साल से खराब है। यहाँ पे बहुत सारे युवा लोग हैं। ये गेट कितने दिन से खराब है?
ये लगभग 2006-7 से ही खराब है।
हाँ, अच्छा, आप लोग आवाज उठाए थे कि ये गेट बनना चाहिए?
हाँ। नहीं, इससे पहले कोई भी आवाज़ नहीं उठाया गया था।
हाँ।
ये अब आके दो चार दिन से आवाज़ उठाया गया है।
हाँ।
जब ये पत्रकारिता आने लगे हैं उसके बाद से आवाज़ उठने लगा है।
हाँ। हाँ, अच्छा, वो बूढ़ी माता बोली थी कि हमको पैसा वैसा नहीं मिलता है और मुखिया जी आते नहीं है।
हाँ।
आप एक युवा हैं, आप सच बोलेंगे कैमरे पे, आपके मुखिया जी कितने बार आपसे मिलने आए जीतने के बाद?
हाँ। हाँ। देखिए, मुख्य रह गई vipin sir की बात, और vipin sir तो गए अभी फिलहाल साइड में रहे, और मुखिया जी की बात रहे तो मुखिया जी अभी तक तीन नंबर वार्ड में, खास करके तीन नंबर वार्ड में अभी तक एक, एक दिन सिर्फ मिलने आए थे, वो भी पता नहीं किससे मिलने आए थे, लेकिन बाकी और किसी भी इंसान से मिलने नहीं आए थे।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ,
किसी भी ग्रामवासी तीन नंबर वार्ड में किसी भी ग्रामवासी से मिलने नहीं आए थे।
नहीं आए थे।
नहीं, किसी भी ग्रामवासी से मिलने नहीं, एक किस या तो पर्सनल मीट, पर्सनल मीटर से मिलने आए थे।
अच्छा, क्या लगता है आप लोग वोट देते हैं, इतना मेहनत से आते हैं, प्रचार प्रसार करवाते हैं, वोट दो वोट दो, और जीतने के बाद गायब हो जाते हैं?
हाँ। ये तो देखिए इस
ना ना, सच्चाई है कि नहीं? आप हाँ या ना बताइए, सच्चाई है ना?
हाँ, ये तो हाँ,
चलिए यहाँ पे बाबा लोग हैं, बाबा लोग कितने खुश हैं ये सब स्कूल देख के। एक बूढ़ी माता को इलाज उलाज भी नहीं हुआ कि हो रहा है मालूम नहीं, पैसा नहीं मिल रहा, ये सब देख के कितना खुश हैं आप?
खुश है अब ये में हमरा सबके जो है और कथी?
क्या हुआ, कोई बोला है कि नहीं बोलना है कैमरा में, डर रहे हैं?
नहीं ना नहीं हम डरेंगे क्या?
हाँ तो बोलिए ना खुल के।
तो कथी बोलेंगे? देख ही रहे हाँ।
आप सुख में हैं, पूरा सुख में हैं, बोलिए।
सुख में कथी रहेंगे?
हाँ नहीं सुख में है तो यही बोलिए ना, नहीं सुखी में।
तो कथी बोलेंगे अब? नहीं।